बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी family physician doctor Kausar health care channel से आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और अच्छी सेहत में होंगे। आज का हमारा टॉपिक है tension headache. आपको तो पता है कि सर की दर्द एक ऐसी दर्द है जो हम में से हर छोटे और बड़े ने एक्सपीरियंस की होती है और हर रोज़ डॉक्टर की क्लिनिक पर हज़ारों मरीज़ सिर्फ सर दर्द की वजह से विज़िट करते हैं। सर दर्द की बहुत सारी वजूहात होती हैं और इस इन वजूहात को हम जो दो तरह की कैटेगरीज़ में डिवाइड करते हैं। एक प्राइमरी सर दर्द होती है जिसको हम primary headache कहते हैं, और ये headache ऐसी होती है कि ये ब्रेन की किसी और बीमारी से जुड़ी नहीं होती। इसी तरह से सेकेंडरी headache होती है जो कि ब्रेन की किसी बीमारी से जुड़ी होती है। primary headache में सबसे ज़्यादा जो कॉमन headache है वो tension headache है। tension headache जो है इसमें जब मरीज़ डॉक्टर के पास आता है तो डॉक्टर उससे पूछता है कि आपको किस तरह की सर दर्द होती है, तो वो बाकायदा एक्सप्लेन करता है कि मुझे डॉक्टर साहब ऐसे लगता है कि जैसे पूरे सर के इर्द गिर्द किसी ने कोई टाइट सा बैंड बांध दिया हो, और मेरे सामने वाले हिस्से में भी दर्द होती है, साइड पे भी होती है, गर्दन के पीछे भी होती है, और कई दफ़ा वो कहता है कि मेरे सारे पीछे पट्ठे जो हैं वो भी खिंचे हुए हैं। तो इस तरह की headache जो है अगर मुसलसल उसको कुछ दिन तक होती रहे और कुछ महीने चलती रहे तो tension headache डायग्नोज़ किया जाता है। tension headache को हम migraine से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। migraine भी primary headache की एक फॉर्म है और उससे हम कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं कि tension headache का मरीज़ जो है वो अपनी नॉर्मल कामकाज करता रहता है, लेकिन अगर स्लो करे या देर से करे लेकिन करता ज़रूर है। जबकि migraine वाले मरीज़ जो हैं वो चाहते हैं कि हम बिल्कुल खामोशी से एक कमरे में लेट जाएं और एक्टिविटी से उनकी जो दर्द है वो ज़्यादा होती है। इसी तरह से migraine में कुछ विजुअल प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, जबकि tension headache में ऐसा कोई मसला नहीं होता। migraine वाले मरीज़ को नोज़िया, वॉमिटिंग ज़रूरी है साथ होना, जबकि tension headache में ऐसा कुछ नहीं होता। tension headache की बहुत सारी causes हैं।
इसमें सबसे पहले stress है। stress भी आज का बहुत बड़ा मसला है और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि stress को बहुत ज़्यादा ही अपने ऊपर तारी करते हैं, तो इस तरह के लोगों में भी tension headache हो सकती है। फिर आजकल बहुत सारे लोग कंप्यूटर के सामने बैठ के काम करते हैं, लगातार एक ही पोस्चर में कई कई घंटे बैठे रहते हैं। इस तरह के मरीज़ों को भी tension headache हो सकती है। फिर कुछ नाइट शिफ्ट्स करते हैं, नींद की कमी की वजह से भी tension headache हो सकती है। और फिर ये होता है कि अक्सर लोग सुबह काम पर जल्दी पहुंचने के चक्कर में अपने मील्स स्किप करते हैं, मसलन ब्रेकफास्ट नहीं किया या काम पे जाके भी खाने की कोई परवाह नहीं रही। इस तरह के लोगों में भी tension headache बहुत होती है। इसके अलावा लॉन्ग ड्राइविंग और कैफ़ीन का ज़्यादा इस्तेमाल भी tension headache का बायस बनती है। tension headache की कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकती हैं। मरीज़ की एक तो जॉब इफ़ेक्ट होती है, वो जॉब पे जाता ज़रूर है लेकिन उसकी वो काम करने की सलाहियत कम होती है। इसके अलावा उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ डिस्टर्ब हो सकती है। मसलन फ़र्ज़ करें घर में सब अगर किसी फंक्शन पे जा रहे हैं तो वो कहेगा कि मेरे सर में दर्द है, मैं नहीं जा सकता। इसी तरह से अगर कोई घूमने फिरने जा रहा है तो वो उनको भी कंपनी नहीं करेगा कि सर में दर्द है। तो tension headache से बचने के लिए अब आपने क्या करना है कि सबसे पहले stress जो है उसको अपनी लाइफ से निकालना है। उसके लिए आप एक्सरसाइज कर सकते हैं, कोई वॉक कर लें, जॉगिंग कर लें, साइकिलिंग कर लें, जिनको स्विमिंग आती है वो वो कर लें, कुछ लोग योगा करते हैं। तो इस तरीके से आप stress रिलीव कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ लोगों को मसाज से भी बहुत फ़र्क पड़ता है। और कोशिश करें कि अपने जो मील्स हैं उनको स्किप ना करें, वक्त पे आप खाना खाएं और पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें, क्योंकि पानी की कमी की वजह से भी, डिहाइड्रेशन से भी सर में ये वाली दर्द हो सकती है। कैफ़ीन वाले प्रोडक्ट्स जो हैं उनको भी अवॉइड करें। मसलन कैफ़ीन वाली ड्रिंक्स हैं, चाय कॉफ़ी का ज़्यादा इस्तेमाल है। जो लोग स्मोकिंग या अल्कोहल ले रहे हैं उनको भी अवॉइड करें। उम्मीद है आज की वीडियो से आपको tension headache के बारे में काफ़ी अवेयरनेस हुई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।